Hello friends, welcome to my channel pregnancy care with Megha. Pregnancy के दौरान कब और क्यों होती है आपकी ब्रेस्ट पर खुजली? जी हाँ दोस्तों, pregnancy के लक्षणों में मॉर्निंग सिकनेस, फूड क्रेविंग, थकान और नींद न आने के बारे में तो आप जानते ही हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि pregnancy के दौरान ब्रेस्ट पर खुजली की परेशानी भी हो जाती है? pregnancy में ब्रेस्ट और निप्पल पर खुजली होने के कई कारण होते हैं, जिनमें से अधिकतर का संबंध स्किन एलर्जी या हार्मोन्स के उतार चढ़ाव पर होता है। कई बार ब्रेस्ट पर खुजली की परेशानी से निपटने के लिए डॉक्टर के पास तक जाना पड़ता है। तो चलिए जानते हैं इसके पीछे के क्या-क्या कारण होते हैं। अगर आज के वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। सबसे पहला कारण जो होता है वो है हार्मोनल चेंजेस। देखिए, pregnancy के दौरान हार्मोन्स में बहुत चेंज आता है और जैसे जैसे डिलीवरी डेट पास आती है वैसे वैसे हार्मोन्स बहुत ज़्यादा चेंज होने लगते हैं, या मैं कहूँ कि बिगड़ने लगते हैं। इसी वजह से ब्रेस्ट के साथ साथ pregnancy में काफ़ी जगह पर खुजली होने लगती है, लेकिन ब्रेस्ट पर खुजली बहुत ज़्यादा होती है। दूसरी होता है इसका कारण स्किन के खिंचाव के कारण। देखिए, शिशु के गर्भ में बढ़ने पर स्किन में खिंचाव आने लगता है। इस समय आपको ब्रेस्ट, पेट, कूलों पर स्ट्रेच मार्क्स दिखने लग जाते हैं। ये स्ट्रेच मार्क्स लाल और पिंक और नीले से जामुनी रंग के हो सकते हैं। समय के साथ इनका रंग हल्का पड़ता जाता है और स्ट्रेच मार्क्स पर खुजली भी बहुत ज़्यादा होने लगती है। तीसरा इसका कारण होता है एक्जिमा। देखिए, 9 महीने की pregnancy में स्किन से जुड़ी समस्याओं में एक्जिमा की दिक्कत भी देखी जाती है। ब्रेस्ट और बॉडी के अन्य, अ, जो हिस्से हैं उन पर आपको पैचेस जैसे दिख सकते हैं। इन पर आपको खुजली के साथ साथ रूखी स्किन, लाल चकत्ते, स्किन का फटना और उन पर छोटे-छोटे दाने दिख सकते हैं। तो इसको हम कहते हैं एक्जिमा। और एक स्किन एलर्जी भी होती है pregnancy के दौरान, क्योंकि इस समय आपका इम्यून सिस्टम अच्छे से काम नहीं कर रहा होता है और साथ ही साथ हार्मोनल चेंजेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो इसके कारण ब्रेस्ट पर और बॉडी के अन्य हिस्सों पर आपको छोटे-छोटे दाने दिख सकते हैं। अ, इनमें खुजली हो सकती है और हो सकता है कि ये खुजली थोड़ी सी बढ़ भी जाए। ये प्रॉब्लम कई महीने तक रहती है और कुछ मामलों में तो डिलीवरी के बाद भी ये परेशानी आपको रह सकती है। देखिए, बहुत बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या pregnancy का लक्षण होता है ब्रेस्ट पर खुजली होना। देखिए, pregnancy के शुरुआती महीनों और हफ्तों में ब्रेस्ट में बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं। हार्मोन्स के उतार चढ़ाव के कारण भी इस तरह की जो सिचुएशन है पैदा हो जाती हैं। जैसे कि लगभग 50% लेडीज़ को पहले से ही एक्जिमा हो, उनके लिए pregnancy में ये परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है।
अब बात आती है कि ब्रेस्ट पर अगर खुजली हो रही है तो किस तरीके से बचा जा सकता है। देखिए, pregnancy में बॉडी को हाइड्रेट रखना बहुत ज़रूरी होता है। दिन में कम से कम 10 कप पानी, 10 ग्लास पानी ज़रूर पीना चाहिए, क्योंकि pregnancy के दौरान पानी पीने के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। एक तो बॉडी हाइड्रेट रहती है, एमनियोटिक फ्लूइड की कमी नहीं होती है, बच्चे का विकास अच्छे से होता है और जो छोटी छोटी सी परेशानियाँ, बीपी और सूजन आ जाना, खुजली होना, इन सभी परेशानियों से आप बचे रहते हैं। क्या होता है कि pregnancy के दौरान पानी की कमी होने से और नॉर्मल डेज़ में भी अगर पानी की कमी आपकी बॉडी में होती है तो आपकी स्किन रूखी हो जाती है, जिस पर खुजली होने लगती है, इसलिए आप खूब पानी पिएं। और दूसरा आपको क्या करना है कि सूती कपड़े पहनने से स्किन से जुड़ी जितनी प्रॉब्लम हो रहती हैं वो थोड़ी कम होती हैं। ये फैब्रिक क्या होता है कि आपका पसीना सोखता है, जिसके कारण आपको स्किन पर खुजली और रैशेज जैसी समस्याएं कम होती हैं। गर्मी का मौसम है तो आप एक चीज़ कर सकते हैं कि आप थोड़े से ढीले कपड़े पहनें, जिससे कि बॉडी में हवा लगती रहे। अगर खुजली हो रही है तो खुजाने की बजाय ठंडे पानी से नहा लें, इससे स्किन को राहत मिल सकती है। थोड़ा सा आप क्या कर सकते हैं कि बॉडी को मॉइस्चराइज भी रख सकते हैं और आप नारियल का तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्का सा नारियल का तेल बॉडी पर लगाएं। रैशेज़ हों, स्ट्रेच मार्क्स हो, स्किन में खिंचाव हो, इन सारी समस्याओं में आपको नारियल के तेल से काफ़ी राहत मिल सकती है। तो आप ये चीज़ें भी कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए यूज़फुल साबित होगी। यूज़फुल साबित हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। Thank you for watching pregnancy care with Megha. Thank you. नमस्कार।